टोक्यो ओलंपिक में भारत के लिहाज से कल का दिन यानी बुधवार का दिन बहुत अच्छा रहा, क्योंकि भारत के फ्रीस्टाइल पहलवान ravi kumar dahiya ने पुरुषों के सत्तावन किलोग्राम वर्ग में फाइनल के लिए क्वालिफाई कर लिया है। उन्होंने सेमीफाइनल मुकाबले में कजाकिस्तान के पहलवान को हराकर देश के लिए ब्रॉन्ज मेडल भी फिक्स कर लिया है और सुवर्ण मेडल की आशा दिलाकर फाइनल में प्रवेश कर लिया है। रवि दहिया ने कजाकिस्तान के नूर इस्लाम को हराकर सेमीफाइनल का मुकाबला जीता। मुकाबले के बाद मैच के कुछ फोटो सोशल मीडिया में वायरल हुए, जिसमें साफ दिख रहा है कि कजाकिस्तान के पहलवान की पीठ और कंधे जब रवि कुमार ने जमीन पर लगाकर रखे थे, तब वह पहलवान, कजाकिस्तान का पहलवान, अपने दांतों से रवि कुमार की बाजू काट रहा था ताकि रवि कुमार अपनी पकड़ ढीली करे और कजाकिस्तान का पहलवान यह मुकाबला जीत जाए। लेकिन सामने वाला पहलवान अपने दांत से काटता रहा। ravi kumar dahiya ने अपनी पकड़ ढीली ना की और आखिर तक उन्होंने यह पकड़ जमाए रखी और फाइनली मैच जीतकर देश के लिए ब्रॉन्ज मेडल भी फिक्स कर लिया और फाइनल में उन्होंने प्रवेश भी कर लिया है। लेकिन इस सेमीफाइनल मुकाबले में विपक्षी पहलवान की ओर से खेल भावना नहीं दिखी। तेईस वर्षीय ravi kumar dahiya कजाकिस्तान के नूर इस्लाम के खिलाफ जब सात नौ से पीछे चल रहे थे, तभी उन्होंने विक्ट्री बाय फॉल के जरिए अपनी जीत सुनिश्चित कर ली थी। हालांकि इस दौरान कजाकिस्तान का पहलवान रवि दहिया को अपने ऊपर से हटाने के लिए लगातार उनके हाथ को काटता रहा ताकि ravi kumar dahiya अपने हाथ की पकड़ ढीली करे और कजाक के पहलवान को जीतने का मौका मिले। लेकिन कजाक का पहलवान रवि कुमार के दहिया के हाथ के ऊपर काटता रहा, लेकिन ravi kumar dahiya ने अपने हाथ की पकड़ ढीली ना की और वह लगातार अपनी पकड़ बनाए रखकर सेमीफाइनल का मुकाबला जीत गए और फाइनल में उन्होंने प्रवेश किया। पूर्व क्रिकेटर वीरेंद्र सहवाग ने इस घटना पर निराशा जताते हुए कहा कि यह कितना अनुचित है, लेकिन इसी घटना के साथ हमारे रवि दहिया को जोश मिला, हौसला मिला और वह सेमीफाइनल का मुकाबला जीत गए। रवि दहिया के जीत के साथ देश में जश्न शुरू हो गया और रवि दहिया के मैच के बाद उनके कुछ फोटो सोशल मीडिया में वायरल हुए। कुछ लोगों ने उनके फोटो के ऊपर बारीकी से ध्यान दिया तो रवि दहिया के राइट हैंड पर कुछ दांत के निशान नजर आए। लोगों ने वह इमेज जूम कर कर देखा तब उन्हें लगा कि किसी ने उनके हाथ पर काटा है। तब लोगों ने ravi kumar dahiya का मैच दोबारा प्ले कर कर देखा, तब उन्हें पता चला कि मैच के अंतिम क्षणों में जो कजाकिस्तान का पहलवान था वो जीतने के लिए ravi kumar dahiya को हराने के लिए उनकी पकड़ ढीली करने के लिए लगातार उनके हाथ के ऊपर काटता रहा। लेकिन ravi kumar dahiya ने, जैसे कि मैंने बताया आपको, अपनी पकड़ ढीली ना की और आखिरकार उन्होंने सेमीफाइनल का मुकाबला जीतकर दिखाया।
दहिया ने मुकाबले में जोरदार वापसी करते हुए अपने विरोधी के दोनों पैरों पर हमला किया था और उनके गिरने के बाद वह जीतने में कामयाब रहे। दहिया ने इससे पहले दोनों मुकाबले में तकनीकी दक्षता के आधार पर वह जीते थे। रवि दहिया 5 अगस्त को गोल्ड मेडल के लिए मुकाबले में उतरेंगे, या यानी आज 5 अगस्त के दिन, गुरुवार के दिन Ravi Dahiya final gold medal के लिए मैच खेलने वाले हैं। इससे पहले सुशील कुमार ने 2012 में लंदन ओलंपिक में फाइनल में जगह बनाकर रजत पदक भारत के लिए जीता था। सोशल मीडिया पर ravi kumar dahiya की जब तस्वीरें वायरल हुई तो लोगों को बहुत बुरा लगा और भारतीय नागरिक कजाक के पहलवान के ऊपर बुरा भला भी कहने लगे। लेकिन खेल भावना में ऐसा होता रहता है, ज़्यादातर लोग इतनी बारीक बातों पर ध्यान नहीं देते, लेकिन ये एक गलत तरीका है मैच जीतने का। लेकिन भारत के पहलवान भी तकनीकी तौर से भी अच्छे खेलते हैं और वो अंदर से भी उनको उनके कोच लोगों ने फिट बनाकर रखा है। अगर हमारे प्लेयर फिट ना होते तो कजाक का पहलवान काटने के बाद हमारा रवि दहिया अपनी पकड़ ढीली कर देता, लेकिन रवि दहिया ने ऐसा किया नहीं, अपनी पकड़ बना के रखी। और आज हम आशा करते हैं कि ravi kumar dahiya फाइनल मुकाबला भी जीत जाए और देश के लिए, हमारे लिए गोल्ड मेडल wrestling में जीत कर आए। बाकी आप लोगों ने ये वीडियो यहाँ तक देख लिया हो, वीडियो को अच्छा लगा हो तो वीडियो को ज़रूर लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। आपका एक लाइक, आपका एक सब्सक्राइब हमें और वीडियो बनाने के लिए मोटिवेट करता है। धन्यवाद।